मैं आपको कहता हूँ कि आप 30 साल भी compete करेंगे ने इंडिया से, still you will not be able to come to the same level of India. तो जनाब, मुदी सहाब इस वक्त डिमांड में है, PM मुदी इन बिग डिमांड, पूरी दुनिया में इस वक्त जो नजरे हैं, वो भारती प्राइम मिनिस्टर के उपर हैं. और आप देखें कि जो रेशन्स हैं, वो डोलकियां भी बिजा रहे हैं, वो इंडियन ड्रेस भी पहन रहे हैं, वो सारा कुछ करते हैं. पाकिस्तान को जैलिसी महसूस नहीं हो रही? पाकिस्तान भी अंदर से जैलिस हो रहा होगा, कि देखें जब हमें बुलाये जाता हैं, तो हमें तो ऐसा इसतक्बाल नी दिया जाता. ये चीजें बताती हैं कि भारत की जो इंग्रेस है, वो सिर्फ वेस्ट में नहीं है, बढ़िके रेस्ट आफ दे वर्ड में भी है. इंडिया के साहथ आप नीपाल से कमपर्शन करो बंगलादेश से करो अगवानिस्तान से उन्हों से आगे निकलो फिर इंडिया की सोच जाई नमस्कार आप सभी का स्वागत है हमारी एक और नहीं रियक्षन वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं प्राइम मिनिस्टर मोधी जी का जो रश्या विजीट हो रहा है उसको लेकर और भारत को लेकर पाकिस्तानी पबली का रियक्षन लिया जा सब्सक्राइब करेंगे इंडिया हमसे बहुत आगे हैं आपको कहता हूं कि आप 30 साल भी कंपीट करेंगे ने इंडिया से स्टिल यू विल नोट बेबल तो कम टूब तो सेम लेवल उफ इंडिया विल नेवर बीडिया आई से हम मेहनत शुरू कर दें मांदारी और सब कु आई से हैं गारी यहां फूट पर चले लाएक आप देखें रूट की क्यों हो जाती है मारे लावर में इतरी क्योंकि कोई चेक करता कितना कारबन निकाड़ है गारी कार्बन फूट प्रिंट हैं पुट प्रिंट हैं जो हैं पासिंग करो विदे बाट का रहे हैं आप जो आप बात करें आलमुस्त यही बात वह भाई का रहें लेकिन यह चीज हमारे आम पाकिसानी की सोच में क्यों नी बैटरी जहन में क्यों नी बैटरी के यार वह आगे कैसे चले गे हम यह नहीं कहते कि आगे ना जाएं मैं बोलूँगा क्यों उसके पास 70 क्यों है मैं कुछ क्यों नीचे लेक्या हूंगा वज़ाएं के वह बाई के पास 70 है मैं मश्वणा लोग आप अपकर ना चाहूंगा इंडिया के जितने बी प्राइम मिनिस्टर अभी तक आए हैं उनका 22 विजट हुआ ये रशिया का इसके लावा अगर प्राइम मिनिस्टर नेरिंदर मुदी की बात करें तो 15-16 बार रशिया के वज़रियाजम से मुलाकात हुई है उनकी अब मुझे ये बताइए आपके पाकिस्तानी वज़रियाजम की कितनी को मीटिंग होती है इनके साथ अभी हमारी तरक इंडिया प्राइम मिनिस्टर जाता है वेस्ट की जूरत नहीं होती के उसके खलाव कोई बात करें या कोई स्टेटमेंट दे हमारा प्राइम इसर जानता है तो इधर से आता है किसे नकाल दूसरी कंट्री में यह है कि एक बदे को एक वोड़ा मिल गया है मोधी है आप सब बंदे नहीं थे वह बहुत अमीर थे इसलिए उन्हों को उदा मिला वैसे नहीं है वह अपनी मेनत से अपने तो जुरबे से आए यह और यह अच्छा खासा रहें तो इन्हों को प्राइम निस्टर बना जो वह अपनी मेनत कर किया है और पूरा की अगे पांच साल के लिए व यह पूरी दुनिया को चेंज करने की तरफ जा रहे हैं एक तरफ बताया जाता है कि अमेरिका और दुनिया के जो पावर फुल कंट्री जो अम्भीर लोग है इन सबने प्रायम मिनस्टर मुदी की रिक्वेस्ट की हैं आप रस्ञा जा जाएं रस्षिया जा के उनके वज razón से बाद करें अप यूक्रे keज्ध की र रहे हैं यूक्रेण की जंग कर रुकुए इंटरनेशनल लेवल पर बात किस मूँ से कर सकते हैं हमारे पास कोई होदा है नहीं है कि हम बात करें अब अगर इम्रान खान जाएंगे बात करेंगे लराई की उसको फटा जाएगा शेबाज शरीफ जाएंगे फिर अब डशर्ण फेस नहीं हमारे पास हमारे पास एक पेस होना चाहिए कि वह पेस अमारे साल 15 साल से दुश्य दुनिया को पता चले है इम्रान खान रहे हैं इम्रान जो भी है इंटरनेशनल लेवल की बात करते हैं हम यह नहीं कहते हैं मतलब नैशनल पॉलिटिक्स बज़ें इंट और बनिया को नीचे दिखा सके आगर आप पेपर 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 आप जा करें कोई भी गूगल फैर्ड चीज आपको मिलती है बाकिसितान से जट्म मुस्लिम आडनिया में मुझूद है ये मिनदिया तो हमिंद्स किशाल मुसलमान कॉंहें नहीं है कई सब्सक्राइब नायाwen उन्हे AHP इमन का चोटा पक्चा लेन उन्हों के इतनी लॉलीच है इतनी नौलीच है कि झाइए मुझे भी वह नॉलिज नहीं हो एक पहना सार के बच्चे को मैंने जितनी नॉलिज इसका मदलब है उन्होंने अपने एज्यूकेशन सिस्टम पर और दूसरे नंबर पे हमारी बाते शाइद कुछ लोगों को थोड़ी कड़वी थोड़ी बुरी लगें लेकिन यकीन माने य इंदिया में सभस्यादा और बड़ा पैसा कमाता है आपको आइडिया है कि एतना पैसा नहीं कम आता जितना पैसा एक साल में इंडिया आइटी एक्सपोर्ट करके कमाता बगें टर ज एक और बताईए हम लोग डर जाते हैं रशिया कैसे टेले लेते हुए हम लोग डर जाते हैं इरां से गैसस पाइप Ciao कि ले ते हुए इसमें की जबिए करते हैं कि ले-क ले-क दिखा तें ये अपने लोगों का फाइदा करके दिखा दें आज निरिंदर बैड के ऐल के प्राइस को और कम करना पने कंट्री एपने लोगों के लिए फाइदा नि दे सकते मेरे हमारा जो और भी लो तीन दिन कि अच्छा नहीं हैं तो दोस्तों आए होड़ जरूर पसंद आई होगी और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने पाकिस्तानी पप्लिक हा रियक्षंड देखा एक तरीके से बारत के साथ में कंपेरेजन कर रहे और जैसा वीडियो के अंदर भी ओका रहे हैं कि अगर पाकिस्तान इमानदारी के साथ आज मेहनत करना शुरू करता है तो तीस साल लगेंगे पाकिस्तान को फिर भी वो भारत की बराबरी तो नहीं कर सकता है लेकिन एक बड़िया पोजिशन पर पाकिस्तान पहुंश सकता है क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जैसा हम सब को ही पता है कि उनका जो बजट वगेरा है वो भी आईमेप डिसाइड करता है कितने ज़्यादा टेक्स है अभी हाली में जो आईमेप के कहने पर पाकिस्तान की सरकार ने टेक्स बड़ा दिया है पाकिस्तान के जितने भी डीजल पेट्रोल बीजली वग्यरा है उनके उपर तो महगाई काफी जादा है पाकिस्तान में जनता काफी जादा परेसान है लेकिन फिर भी अक्सर हम देखते हैं कि भारत को लेकर पाकिस्तानी पबलिक के साथ में जो है इस परकार का कंपेरिजन होता रहता है तो बाकि आपने कुछ कहना है तो कमेंट करके जरूर बताना हम मिलेंगे अगली नहीं वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद